हेलो दोस्तों, मेरा नाम Rahul और आपका हमारे youtube channel में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए जो जीव विज्ञान है उसके अध्याय jaiv prakram के महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आए हैं, जो Board exam के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और पूछा भी गया है। ठीक है दोस्तों, तो उसमें से जो हमारा पहला प्रश्न है वह पौधों में भोज्य पदार्थों का स्थानांतरण करने वाले भाग का नाम लिखिए। जो पौधा होता है उसमें जो भोज्य पदार्थ यानी जो खाने वाला पदार्थ होता है उसका स्थानांतरण करने वाले भाग, मतलब किसके द्वारा उसका स्थानांतरण, जिसे एक शाखा से दूसरे शाखा में, इधर से उधर, किसके द्वारा किया जाता है? तो हमारा करेक्ट आंसर होगा फ्लोएम। फ्लोएम एक ऐसा भाग है जिसके द्वारा भोज्य पदार्थों का स्थानांतरण होता है पौधों में। और क्वेश्चन एक यह भी बन सकता है कि जल का स्थानांतरण किसके द्वारा होता है? तो जो जल का स्थानांतरण होता है, आप लोग इसको भी याद कर लीजिएगा, बहुविकल्पी में पूछ सकता है, वो होता है जाइलम। जाइलम के द्वारा जल का स्थानांतरण होता है। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, जाइलम तथा फ्लोएम में अंतर स्पष्ट कीजिए। अभी मैंने आप लोगों को बताया जाइलम जो होता है वो जल का वहन करता है और फ्लोएम जो होता है वो भोज्य पदार्थों का वहन करता है। वहन या स्थानांतरण बातें की है। तो दिया है कि जाइलम तथा फ्लोएम में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो एकदम साधारण सा क्वेश्चन है, आराम से लिख लेंगे कि जाइलम जड़ों द्वारा अवशोषित जल तथा खनिज पदार्थों को पत्तियों तक पहुंचाता है। जल तथा खनिज पदार्थों को पत्तियों तक पहुंचाता है जड़ों द्वारा। जड़ों में जो मूलरोम होता है उसके द्वारा ही जल को अवशोषित किया जाता है और फिर जाइलम के द्वारा खनिज पदार्थ और जल को पूरे वृक्ष में पत्तियों तक पहुंचाया जाता है, जिससे वो अपना भोजन बना सके। जबकि फ्लोएम पत्तियों में बने जब जल पहुंच जाता है और उसमें भोजन बन जाता है तो फ्लोएम पत्तियों में बने कार्बनिक भोज्य पदार्थों को विभिन्न अंगों तक पहुंचाता है। और जब उसमें पत्तियों में भोजन बन जाता है तो वहां से फ्लोएम के द्वारा पूरे वृक्ष में विभिन्न अंगों तक उस कार्बनिक भोज्य पदार्थों को पहुंचा दिया जाता है। एकदम साधारण सा क्वेश्चन है, अगर आप लोग मन लगाकर पढ़ेंगे तो पक्का ही अच्छे नंबर लाएंगे। इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिएगा, बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, वृक्क के दो प्रमुख कार्यों का उल्लेख कीजिए। ये तो मोस्ट इंपोर्टेंट है दोस्तों, कई बार पूछा है। वृक्क के दो प्रमुख कार्य, तो पहला तो ये हो जाएगा कि ये हानिकारक पदार्थों को रक्त से पृथक करके उत्सर्जित करने में सहायक होते हैं, और दूसरा हो जाएगा ये रक्त दाब को नियंत्रित करने में सहायक होते हैं। रक्त दाब यानी ब्लड प्रेशर जो होता है उसको नियंत्रित करते हैं, ना लो ज़्यादा लो होने देते हैं और ना ज़्यादा हाई होने देते हैं, नियंत्रित करने में सहायक होते हैं। ये दो कार्य लिख लीजिएगा, मोस्ट इम्पोर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। इस बार ये क्वेश्चन जो है ये सौ परसेंट आने की चांस है, इसको आप लोग जरूर नोट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि जल से बाहर जाने पर मछलियाँ क्यों मर जाती हैं। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों कि जल से बाहर निकाले जाने पर मछलियाँ क्यों मर जाती हैं, क्योंकि बाहर भी तो ऑक्सीजन होता है, जबकि जल की अपेक्षा अधिक ऑक्सीजन होता है बाहर। तो दिया है, पहले उत्तर देख लेते हैं कि मछलियाँ गिल्स द्वारा श्वसन करती हैं। साधारण सी बात है कि मछलियाँ अपने गलफड़ों द्वारा श्वसन करती हैं। गिल्स वही गलफड़ा, गिल्स वायु से ऑक्सीजन को ग्रहण करने में सक्षम नहीं होते, अतः कोशिकाओं को O2 उपलब्ध न होने पाने के कारण मछलियाँ मर जाती हैं। यहाँ दिया है कि O2 उपलब्ध न हो पाने के कारण, तो इसका ये मतलब नहीं हुआ कि बाहर ऑक्सीजन नहीं होता है, उनके लिए ऑक्सीजन नहीं हो पाता, क्योंकि जब मर जाएंगे तो उनके लिए एक तरह से तो ऑक्सीजन नहीं हुआ। तो हम इसको हम समझा देते हैं। जैसे मछलियाँ जल में रहती हैं, जल में ऑक्सीजन बाहर की अपेक्षा कम पाया जाता है, तो जब उन्हें बाहर निकाला जाता है तो एकाएक जब अधिक ऑक्सीजन मिलेगा तो उसको ग्रहण नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उसी में ढल गए होते हैं कम ऑक्सीजन को लेने में। इसलिए जब ज़्यादा ऑक्सीजन मिलता है तो वो उनको सहन नहीं कर सकते हैं, इसलिए मछलियाँ मर जाती हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसको भी नोट कर लीजिएगा। आ, मैं आप लोगों को सिर्फ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ जो Board exam के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। आगे देखते हैं, अगला है धमनी और सीरा में चार अंतर लिखिए। ये फोर मार्क्स का पूछ देता है कि धमनी और सीरा में चार अंतर लिखिए। तो आइए देखते हैं। पहला हो जाएगा हमारा कि धमनी में, धमनी में, धमनी में शुद्ध रक्त बहता है, ये तो आप लोगों को पता ही होगा, शुद्ध रक्त बहता है। और सीरा में अशुद्ध रक्त बहता है, अशुद्ध रक्त बहता है। दूसरा हो जाएगा कि इनमें कपाट नहीं होते हैं, इनमें कपाट नहीं होते हैं। इसमें हो जाएगा कि इनमें कपाट होते हैं।
तीसरा हो जाएगा कि इनकी दीवारें इनकी दीवारें अत्यधिक, इनकी दीवारें अत्यधिक मोटी तथा लचीली होती हैं। ये मैं बताऊंगा कि इनकी दीवारें क्यों मोटी होती है, लचीली होती हैं। वही बात इनमें है कि इनकी दीवारें इनकी दीवारें पतली, इनकी दीवारें पतली तथा कम लचीली होती हैं, लचीली होती हैं। इनकी दीवारें पतली तथा कम लचीली होती हैं। अगला है इनमें रुधिर इनमें रुधिर अधिक दबाव के साथ बहता है। इनमें रुधिर अधिक दबाव के साथ बहता है। इसमें हो जाएगा कि इनमें रुधिर धीमी गति से धीमी गति से बहता है। ठीक है दोस्तों, मैंने आप लोगों को चार धमनी और शिरा में अंतर बता दिए। देख लीजिए फिर से इसको, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। दोस्तों मैं आप लोगों को ये बता देता हूँ कि इनकी दीवारें अत्यधिक मोटी और इनकी दीवारें अत्यधिक पतली क्यों होती हैं, क्योंकि दोस्तों मैंने आप लोगों को एक और इसमें लिख, लिखवाया है कि इनमें जो धमनी में जो रुधिर होता है वो अत्यधिक दबाव के साथ बहता है। तो अत्यधिक दबाव के साथ बहेगा, अगर इनकी दीवार पतली होगी तो फटने का डर हो सकता है, इसलिए इनकी दीवारें मोटी होती है। और इसकी दीवारें पतली इसलिए होती है क्योंकि इसमें जो रुधिर होता है वो धीमी गति से बहता है। तो आप लोगों को समझ में आ गया आ गया होगा। ठीक है दोस्तों, तो मैंने आज आप लोगों को पांच मोस्ट इम्पोर्टेंट जैव प्रक्रम के क्वेश्चन बताएं। अगर आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट करना मत भूलिएगा। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।